हेलो स्टूडेंट्स, मैं डॉक्टर भुवनेश्वर सुथार, मांगीलाल बागड़ी राजकीय महाविद्यालय नोखा से। आज हम अध्ययन करेंगे द्विपरमाणुक अणु में कंपन ऊर्जा स्तर। पिछले वीडियो में हमने देखा कि मॉलिक्यूलर स्पेक्ट्रम, आणविक स्पेक्ट्रम में दो तरह के ऊर्जा स्तर जिनका हम मेनली अध्ययन करेंगे इस चैप्टर में। घूर्णन ऊर्जा स्तर जिनके बारे में हम पिछले वीडियो में बात कर चुके हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे कंपन ऊर्जा स्तर। जब किसी अणु में दो या दो से अधिक परमाणु होते हैं तो उन परमाणुओं के मध्य जो बंध होता है उनमें ऊर्जा प्राप्त कर कंपन प्रारंभ होता है और उसके संगत हमें कंपन ऊर्जा स्तर प्राप्त होते हैं और इन कंपन ऊर्जा स्तरों में संक्रमण से कंपन स्पेक्ट्रम प्राप्त होता है। तो सामान्य स्थिति में द्विपरमाणुक अणु ऐसे स्वतंत्र अक्ष के सापेक्ष घूर्णन कर सकता है। अतः द्विपरमाणुक अणु को ऊर्जा दी जाती है तो वह अपनी अक्ष के प्रति घूर्णन करने लगता है, जिससे घूर्णन गतिज ऊर्जा और घूर्णन ऊर्जा स्तर प्राप्त होते हैं। इसी प्रकार यदि ताप में वृद्धि की जाए और अधिक ऊर्जा दी जाए तो परमाणुओं के मध्य जो बंध है, कम जो बॉन्ड है, उनमें कुछ स्थिरता आ जाती है, जिससे घूर्णन के साथ साथ वह कंपन गति भी करने लगता है और इसके संगत हमें कंपन ऊर्जा स्तर प्राप्त होते हैं। तो माना चित्रानुसार एक द्विपरमाणुक अणु है जिसमें दो एटम जिनके द्रव्यमान m1 m2 है और इनके मध्य का जो बंध है उनको हमने एक स्प्रिंग के समान माना है और जब इसको ऊर्जा दी जाती है तो बंध में स्थिरता आती है और इसकी लंबाई में कुछ वृद्धि हो जाती है। ठीक है, तो माना अणु का आ, में जो दोनों परमाणु हैं उनके द्रव्यमान m1 और m2 है। जो बंध है वह बंध एक स्प्रिंग के समान है और विराम अवस्था में इनके मध्य की जो दूरी है वह r0 से डिनोट की गई है और जब इसको ऊर्जा दी जाती है तो इसकी लंबाई में कुछ वृद्धि होती है और कुल लंबाई जो है R one plus R two equal to small r से हमने यहाँ पे डिनोट किया हुआ है। तो साम्यावस्था में दोनों परमाणु के मध्य की दूरी है स्मॉल are और उनको खींचने पर उनके मध्य की जो दूरी है वह स्मॉल are हो गई है। तो प्रत्यानयन बल जो होगा वह F equal to minus K small r minus R zero, जो स्थिर अवस्था में दोनों परमाणु के मध्य की दूरी और विराम अवस्था में परमाणुओं के मध्य की दूरी के अंतर के तुल्य होता है। तो गति का समीकरण लिखें। गति का समीकरण हमें पता है, बल जो होता है वह द्रव्यमान और त्वरण का गुणनफल होता है, उसको हमने लेफ्ट हैंड साइड में लिख लिया। यह बल जो है प्रत्यानयन बल के तुल्य होगा। इससे हमारा प्रथम गति का समीकरण आ जाएगा m1 मास के लिए, m1 d two R one upon d t square equal to minus K R minus R naught. दूसरे द्रव्यमान के लिए m two d two R two upon d t square equal to minus K R minus R zero. तो बल का मान समान है, दोनों के द्रव्यमान अलग है तो त्वरण का मान अलग आएगा। मूल बिंदु या केंद्र, द्रव्यमान केंद्र को हमने मूल बिंदु लिया हुआ है। मूल बिंदु के सापेक्ष दोनों द्रव्यमान की दूरी जो है आर वन और are to से डिनोट की गई है। कुल दूरी R one plus R two जो है वो आर के तुल्य है। द्रव्यमान केंद्र के सापेक्ष हमें पता है द्रव्यमान और जो द्रव्यमान केंद्र से दूरी है उसका गुणनफल जो है वो नियतांक होता है। तो M one R one equal to M two R two आएगा। तो इन दोनों समीकरणों का उपयोग कर करने पर आर वन का मान जो है वो आ जाएगा M two R upon M one plus M two और are to का मान आ जाएगा M one R upon M one plus M two. इसी प्रकार आर वन are to का मान हमने समीकरण में रख दिया एक व दो में, तो हमारे पास समीकरणों का जो फॉर्म है वो कुछ इस प्रकार से आएगा, M one M two upon M one plus M two D two R upon D T square equal to minus K R minus R naught. या इसको थोड़ा सा और रीअरेंज किया, चूँकि D two R upon D T square time के सापेक्ष डेरिवेटिव है और आर जीरो जो है स्थिर अवस्था में जो दोनों परमाणुओं के मध्य की दूरी है वह नियतांक होती है। तो यदि उसको आर के साथ सब्ट्रैक्ट करके इस फॉर्म में लिखा जाए तो भी कोई परिवर्तन नहीं होगा, क्योंकि इसका डेरिवेटिव क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है। ठीक है, तो हमने इक्वेशन का फॉर्म ले लिया M one M two upon M one plus M two D two R minus R naught upon D T square equal to minus K R minus R naught. M one M two upon M one plus M two, ये हमारा सामान्य द्रव्यमान रिड्यूस्ड मास होता है, जिसको हम म्यू से डिनोट करते हैं। और द्रव्यमान केंद्र सॉरी स्थिर अवस्था में जो दोनों परमाणु के मध्य की दूरी और बल लगाने के पश्चात जो दूरी है उनका अंतर जो है उसको एक नया नियतांक x की फॉर्म में मान लें, तो इक्वेशन का फॉर्म सिंप्लीफाइड फॉर्म जो है वो कुछ इस प्रकार से हो जाएगा।
Mu d two x upon d t square equal to minus k x. इसको हमने टर्म्स को रीअरेंज किया तो सिंपल हार्मोनिक मोशन का समीकरण, सरल आवर्त गति का समीकरण के तुल्य एक समीकरण मिलता है d two x upon d t square plus omega naught square x equal to zero, जहाँ पे एम ओमेगा नॉट जो है, ओमेगा नॉट स्क्वायर जो है वह के अपॉन म्यू, के और म्यू के अनुपात के तुल्य होता है। यह सरल आवर्त गति का समीकरण है। इस प्रकार के समीकरण में जो कोणीय आवृत्ति होती है, कोणीय आवृत्ति का मान के अपॉन अंडर रूट म्यू से दिया जाता है। ठीक है, इस समीकरण के अलाउड सॉल्यूशन अगर हम श्रोडिंगर समीकरण से ज्ञात करें तो क्वांटम यान हमें पता है कि जब पार्टिकल का साइज, कणों का आकार छोटा हो जाता है तो हम श्रोडिंगर समीकरण का उपयोग करते हैं, क्वांटम यांत्रिकी का उपयोग करते हैं। तो क्वांटम यांत्रिकी के अनुसार कणों की, सॉरी अणुओं की अन्य ऊर्जाओं की भांति कंपन ऊर्जा भी क्या होगी, क्वांटीकृत होगी, डिस्क्रिएट फॉर्म में होगी। अणु के जो अलाउड वैल्यूज हैं, अलाउड ऊर्जा का मान है कंपन ऊर्जाओं की, वो मान जो अलाउड होंगे उनका मान ज्ञात करने के लिए हमें श्रोडिंगर समीकरण को सॉल्व करना पड़ेगा। और श्रोडिंगर समीकरण का जो फॉर्म है वन डायमेंशनल श्रोडिंगर इक्वेशन के लिए वो होता है d two psi upon d x square plus two m upon h cross square bracket में ई माइनस वी एक्स। यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी आती है और पोटेंशियल एनर्जी का जो फॉर्म है सर कंपन गति के लिए वो होता है half m omega square x square. तो वो फॉर्म हमने यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी का यूज कर लिया। तो सरल आवर्त गति का जो समीकरण है कुछ इस प्रकार से हो जाएगा, d two psi upon d x square plus two m, m की जगह हमने यहाँ पे रिड्यूस्ड मास यूज किया हुआ है, सामान्य द्रव्यमान को यूज कर लिया, upon h cross square bracket में ई माइनस वी, वी की जगह हमने लिया half m omega square x square bracket के बाहर साई इक्वल टू जीरो। ई जो है कण की कुल ऊर्जा या कंपन ऊर्जा को प्रदर्शित करता है। और समीकरण को हल करें तो इस समीकरण का जो सॉल्यूशन है वो हमने पहले भी देखा हुआ है कंपन गति के लिए। ई वी इक्वल टू क्या होता है, half v plus half v v h cross omega की फॉर्म में लिखा जाता है। ओमेगा एच क्रॉस इसमें नहीं आया हुआ है, ओमेगा एच क्रॉस यहाँ पे ऐड हो जाएगा। सरल आवर्त गति के लिए जो ऊर्जा का मान है ये होता है। और v का जो मान है वो इंटीजर वैल्यू होती है, जीरो से स्टार्ट होती है, zero one two three four, कोई भी इंटीजर वैल्यूज एग्जिस्ट कर सकता है। कोणीय आवृत्ति ओमेगा का जो मान है वो हमें पता है, हमने पहले भी देखा है, under root k upon mu.
के तुल्य होता है। इसका मान रखने पर हमारे पास कंपन ऊर्जा का जो मान है वो आ गया V plus half h cross under root k upon mu. V equal to zero यानी ऊर्जा का जो न्यूनतम मान है वह v equal to zero के लिए आता है और ये मान आ गया half h cross omega naught या half h cross under root k upon mu g. तो ये मान जो है वह ऊर्जा का न्यूनतम मान है। क्लासिकल यांत्रिकी या चिरसम्मत भौतिकी में किसी भी कंपन विधा के लिए जो ऊर्जा है उसका जो न्यूनतम मान है वह शून्य होता है, जबकि क्वांटम यांत्रिकी में कंपन गति के लिए ऊर्जा का मान जो है वह शून्य नहीं होता, न्यूनतम मान जो है वह शून्य नहीं होता। तो यह न्यूनतम मान जो है इसको हम एक टर्म और डिफाइन करते हैं जिसको हम कहते हैं शून्य बिंदु ऊर्जा या ज़ीरो पॉइंट एनर्जी। ठीक है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। शून्य बिंदु ऊर्जा को समझाइए या शून्य बिंदु ऊर्जा को परिभाषित कीजिए। तो हमें ये पता होना चाहिए किसी भी कण की कंपन गति के लिए जो ऊर्जा है उसका न्यूनतम मान जो होता है वह E zero equal to half h cross omega या हाफ एच न्यू या half h cross under root k upon mu के तुल्य होता है, जबकि क्लासिकल यांत्रिकी के अनुसार यह न्यूनतम मान शून्य होता है, इसलिए इसी न्यूनतम मान को हम शून्य बिंदु ऊर्जा के रूप में परिभाषित करते हैं। न केवल यहाँ पे बल्कि किसी भी क्वांटम यांत्रिकी, चाहे हमने पहले देखा था वन डायमेंशनल पोटेंशियल बॉक्स में देखा था, थ्री डायमेंशनल पोटेंशियल बॉक्स में देखा था, वहाँ पे भी कण की जो न्यूनतम ऊर्जा है वह शून्य नहीं थी। इसी प्रकार यहाँ पे भी कण की गति जो है, सॉरी कंपन ऊर्जा जो है वह शून्य प्राप्त नहीं होती और इस प्रकार की ऊर्जा को शून्य बिंदु ऊर्जा कहते हैं। जो पोटेंशियल एनर्जी है वो हमने देखी V x equal to half k x square की फॉर्म में होता है और ये इक्वेशन जो है पैराबोला की फॉर्म में होती है। तो यह स्थितिज ऊर्जा जो है परवलयाकार फॉर्म में, पैराबोलिक फॉर्म में स्थितिज ऊर्जा की वैल्यू एग्जिस्ट करता है और इसके लिए कंपन ऊर्जा हमने ये ज्ञात कर ली थी। और यहाँ पे हम अब देख रहे हैं इसको एनर्जी लेवल्स को डिफाइन कर रहे हैं। तो क्लासिकल में हमें पता है पोटेंशियल एनर्जी का जो ग्राफ है दूरी के साथ वो इस प्रकार से पैराबोलिक फॉर्म में होता है और यहाँ पे वो एनर्जी लेवल्स को हमने ड्रॉ कर रखा है, nu equal to zero one two three four and so on. Zero का के कॉरस्पॉन्डिंग जो ऊर्जा है वह न्यूनतम ऊर्जा ज़ीरो पॉइंट एनर्जी कहलाती है और शून्य बिंदु ऊर्जा कहलाती है। उसके बाद में उनका जो इंटरवल है वो इक्वल आता है। यहाँ पे हमने मैथमेटिकली इसको सॉल्व कर रखा है।
किसी भी V और V plus one energy levels के बीच की एनर्जी डिफरेंस हम फाइंड आउट करेंगे। फॉर्मूला है हमारे पास आ, उसका वैल्यूज फाइंड आउट करें तो हमें वैल्यू मिलती है इसके लिए एच क्रॉस ओमेगा ज़ीरो या h cross under root k upon mu. यानी किन्हीं दो ऊर्जा अंतरालों, दो ऊर्जा स्तरों के मध्य का जो अंतराल है वह नियत होता है, वह कांस्टेंट रहता है, उसके मान में कोई परिवर्तन नहीं होता। परंतु यहाँ पे हम ग्राफ में देख रहे हैं कि जैसे जैसे ऊर्जा स्तर का मान बढ़ता है तो एक पर्टिकुलर वैल्यू के बाद में क्या है, ऊर्जा स्तर के बीच में गैप हमने कम कर रखा है। कम वो इसीलिए कर रखा है क्योंकि यहाँ पे क्या है, ये सिमेट्री को ब्रेक कर देता है। जो पैराबोलिक सिमेट्री है वह लोअर एज पे तो रहेगा, हायर एज पे जैसे जैसे डिस्टेंस को हम बढ़ाते जाएंगे कंपन क्या होंगे, अहार्मोनिक होंगे, नॉन हार्मोनिक होंगे। उस केस में आपके जो ऊर्जा है उसके फॉर्मूले में भी कुछ चेंज आएगा और ऊर्जा स्तरों के मध्य का अंतराल में भी कुछ परिवर्तन आएगा। तो इस प्रकार हमने देखा द्विपरमाणुक अणु के लिए कंपन ऊर्जा स्तर और दो कंपन ऊर्जा स्तरों के मध्य के अंतराल के बारे में। धन्यवाद, thank you.